Hello students, welcome to Magnet Brains. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सब बढ़िया होंगे। आज की वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देती हूँ, magnet brains आपको प्रोवाइड कराता है free of cost quality education from class K to class twelve. जी हाँ, सही सुना आपने, किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्व तक की कराई जाती है आपको कंप्लीट एजुकेशन, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड। तो करना क्या है, आपको यूट्यूब चैनल पर जाना है एंड कर देना है magnet brains को सब्सक्राइब, जहां पर आपको cbse बोर्ड से लेकर अदर स्टेट बोर्ड जैसे कि MP board, Bihar board, UP board, Rajasthan board जैसे कोर्सेज भी अवेलेबल हैं। यहाँ तक कि आपको प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी यहाँ पर सॉल्व कराए जाते हैं। तो करना क्या है, आपको यूट्यूब चैनल पर जाना है एंड जल्दी से कर देना है magnet brains को subscribe. E books and E notes की जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो करते हैं आज की वीडियो स्टार्ट। मेरा नाम है हशमित कौर एंड मैं हूं आपकी मैथ्स फैकल्टी। तो आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, आज हम पढ़ेंगे चैप्टर थर्ड। चैप्टर थर्ड का नाम क्या है, data handling. इससे पहले हम क्या कर चुके हैं, चैप्टर सेकंड कंप्लीट कर चुके हैं पूरे तरीके से, एमसीक्यूज एंड एमआईक्यूज भी कर चुके हैं। तो आपको क्या करना है, पहले वो वाला चैप्टर पढ़ना है एंड फिर आना है चैप्टर थर्ड पे। चैप्टर थर्ड में भी आज हम क्या पढ़ेंगे, आज हम देखेंगे Chapter Overview. क्या देखेंगे हम, आज हम देखेंगे Chapter Overview, ठीक है। एंड then फिर हम पढ़ेंगे Introduction पार्ट। क्या हम पढ़ेंगे Introduction पार्ट में, data handling दिया है तो डाटा के बारे में ही पढ़ेंगे, ठीक है। एंड उससे रिलेटेड जो भी टर्म्स यूज होंगे इस चैप्टर में वो भी हम पढ़ने वाले हैं। एंड then फिर हम क्या पढ़ेंगे, then हम फिर पढ़ेंगे representative values. अब ये representative values क्या होती है ये भी हम तब पढ़ेंगे जब हम आगे देखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखेंगे Chapter Overview, मतलब चैप्टर में हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले हम Introduction पढ़ेंगे। Introduction में जैसे कि मैंने आपको बताया data handling नाम है तो डाटा के बारे में ही हम पढ़ेंगे एंड उससे रिलेटेड जो भी टर्म्स इस चैप्टर में यूज होंगे वो हम देखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे representative values. अब representative values क्या होती है वो भी हम इस चैप्टर में देखने वाले हैं, ठीक है। एंड then फिर पढ़ेंगे हम अर्थमेटिक मीन। अब ये क्या होता है अर्थमेटिक मीन, तो ये भी हम देखेंगे। अर्थमेटिक मीन का फॉर्मूला क्या होता है, उस फॉर्मूले को हम क्वेश्चन में कैसे पुट करेंगे, ये भी हम किस में देखने वाले हैं, इस चैप्टर में देखेंगे। Mode and median, arithmetic mean, mode, median, इन तीनों का फॉर्मूला रहता है, ठीक है। इन तीनों से रिलेटेड हमें क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे इस चैप्टर में, और तो हमें ये साथ-साथ में ही पढ़ना है, ठीक है। Then फिर हम क्या पढ़ेंगे, use of bar graphs with a different purpose. Bar graph को कैसे बना बनाते हैं ये हम कहाँ पे पढ़ेंगे, इस टॉपिक में पढ़ेंगे। बार ग्राफ का बार ग्राफ को क्यों बनाया जाता है, किस पर्पस के लिए बनाया जाता है, अलग-अलग पर्पस के लिए कैसे बार ग्राफ बनते हैं, ये भी हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं।
देन फिर हम क्या देखेंगे, एमसीक्यूज, मतलब ये पूरा चैप्टर कंप्लीट करने के बाद, एक्सरसाइजेस भी सॉल्व करने के बाद हम क्या पढ़ेंगे, हम सॉल्व करेंगे एमसीक्यूज, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। ये भी करने के बाद हम क्या करेंगे, एमआईक्यूज, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। देखिए इतना सारा हम क्या करने वाले हैं, पढ़ने वाले हैं इस चैप्टर में। एंड देन फिर हम क्या करेंगे, कंप्लीट चैप्टर रिवीजन। आगे जाके हम क्या पढ़ेंगे, पूरी रिवीजन करेंगे। ये जो चैप्टर हम पूरा पढ़ चुके होंगे ना, उसकी शॉर्ट रिवीजन, मतलब अच्छे ब्रीफली पढ़ाऊंगी मैं, मतलब ये पूरा चैप्टर कंप्लीट करने के बाद रिवीजन भी उसकी होने वाली है अच्छे से, ठीक है। जब इतना सारा पढ़ लोगे तो रिवीजन आराम से आपकी हो जाएगी। तो सबसे पहले आता है Introduction. Introduction में सबसे पहला टॉपिक क्या है, डाटा, क्योंकि नाम क्या है चैप्टर का, data handling. क्या नाम है चैप्टर का, data handling. तो डाटा के बारे में तो पढ़ना पड़ेगा ही हमें। तो क्या बोलती है डेफिनेशन? डेफिनेशन हमसे बोलती है a collection of numerical figures giving some type of information is called data. मतलब अगर हमें किसी भी चीज़ के बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए, कोई पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन चाहिए, तो हमें क्या करना पड़ता है, उस इंफॉर्मेशन को लेने के लिए उसे न्यूमेरिकल फिगर्स में आ, मतलब लेना पड़ता है इंफॉर्मेशन। या हम किसी को इंफॉर्मेशन दे रहे हैं तब भी वो न्यूमेरिकल टर्म्स में होनी चाहिए। न्यूमेरिकल टर्म्स मतलब नंबर्स में होनी चाहिए। किस में होनी चाहिए, नंबर्स में। हम पढ़ रहे हैं मैथ्स तो नंबर्स के बिना तो काम चलेगा ही नहीं। जैसे कि फॉर एग्जांपल किसी ने डाटा मांगा किसी स्कूल का कि बताइए, जैसे कि हम क्लास सेवन्थ पढ़ रहे हैं, क्लास सेवन्थ में कितने स्टूडेंट्स हैं, ठीक है। तो आप क्या ऐसे इंफॉर्मेशन दे दोगे क्या, थोड़ी सी गर्ल्स हैं एंड बहुत सारे लड़के हैं, ऐसे इंफॉर्मेशन दोगे क्या, उसको समझ आएगा क्या? नहीं, प्रॉपर उसको बिल्कुल समझ नहीं आने वाला, आपका डाटा बिल्कुल गलत होने वाला है। कैसे दोगे आप, कैसे दोगे? जैसे कि टोटल स्टूडेंट्स फिफ्टी हैं तो आप बताओगे टोटल स्टूडेंट्स कितने हैं, क्या बताओगे? टोटल स्टूडेंट्स क्लास सेवन्थ के कितने हैं? टोटल स्टूडेंट्स हैं फिफ्टी, ठीक है। उसमें से भी अगर उसने बोला कि मुझे पर्टिकुलरली बॉयज का भी बताइए कि बॉयज कितने हैं एंड गर्ल्स का भी बताइए, तो आप कैसे बताओगे? बॉयज कितने हैं? बॉयज है थर्टी फाइव एंड गर्ल्स कितनी है? गर्ल्स है फिफ्टीन, ठीक है। ऐसे ही बताओगे। तो ये क्या है, ये है हमारा डाटा। आप ऐसे नहीं बोल सकते बहुत सारे बॉयज हैं लेकिन गर्ल्स थोड़ी सी है, उसे बिल्कुल समझ नहीं आने वाला है। आपको न्यूमेरिकल टर्म्स में, मतलब नंबर्स में उस चीज़ का डाटा देना होगा, तब ही उसको समझ आएगा कि टोटल स्टूडेंट्स हैं 50 क्लास सेवन्थ में, उसमें से बॉयज़ कितने हैं 35 एंड गर्ल्स कितनी है 15। इसको क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं न्यूमेरिकल फिगर्स। क्या बोलते हैं, न्यूमेरिकल फिगर्स। तो डेफिनेशन हमसे क्या बोल रही है, collection of numerical figures Given some particular type of information. किसकी इंफॉर्मेशन हम मांग रहे थे? स्टूडेंट्स की, क्लास सेवन की, ठीक है। वो हमें इंफॉर्मेशन दे, दे रही है, एक पर्टिकुलर टाइप की इंफॉर्मेशन दे रही है। जो डाटा हमें एक पर्टिकुलर टाइप की क्या दे रहा है, इंफॉर्मेशन दे रहा है, उसे हम क्या बोलते हैं? डाटा। क्या बोलते हैं हम? डाटा। अगर हम किसी भी न्यूमेरिकल फिगर में कोई भी इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते हैं तो उसे ही हम क्या बोलते हैं? उसे हम बोलते हैं डाटा। क्या आपको समझ में आया? आया है। अब नेक्स्ट क्या देख रहे हैं हम? कलेक्टिंग डाटा। कलेक्टिंग डाटा, हम डाटा क्यों कलेक्ट करते हैं? Collection of data may not give us a specific information related to the data. सिर्फ डाटा को कलेक्ट कर लेने से हमें कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं मिल जाती है। For this we need to collect data keeping in mind that specific information. जैसे कि आ, मैंने बोल दिया किसी को कि मैं क्लास सेवन की इंफॉर्मेशन लेने जा रही हूँ, मुझे क्लास सेवन का डाटा कलेक्ट करना है। क्या डाटा कलेक्ट करना है कि टीचर्स क्लास सेवन में क्या पढ़ा रही है, ये करना है क्या, या कितने स्टूडेंट्स हैं, या क्लास सेवन का सिलेबस कितना है, या कितनी बुक्स यूज़ की जाती हैं, या कितने घंटे पढ़ाया जाता है क्लास सेवन में। डाटा कलेक्ट करना क्या है वो भी तो पता होना चाहिए। तो collection of data is not ना मैटर जब तक हमें स्पेसिफिक पर्पस ना पता हो उसका, ठीक है। तो क्या है इसमें, we need to collect data keeping in mind that specific information. हमें पता होना चाहिए हमें किस चीज़ की इंफॉर्मेशन चाहिए, हमें जानना है कि स्टूडेंट्स कितने हैं, हमें क्लियरली उसे स्पेसिफाई करना रहेगा, ठीक है। Before collecting data we need to know what we would use it for. हम क्यों उस डाटा को कलेक्ट कर रहे हैं उसका रीज़न भी हमें पता होना चाहिए, ठीक है। समझ आया? हम नॉर्मली ऐसे ही हवा में कलेक्ट नहीं करते डाटा, किसी पर्पस के लिए हम डाटा कलेक्ट करते हैं और उस पर्पस का पता होना हमें बहुत ज़रूरी है, तभी हमें पता रहेगा कि हमें डाटा कलेक्ट एक्चुअल में करना क्या है, ठीक है। आया आपको समझ में? नेक्स्ट क्या है, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ डाटा। अब डाटा का मतलब समझ लिया, डाटा को कलेक्ट करते हैं एंड क्यों करते हैं उसका रीज़न भी पता होना चाहिए, ये समझ लिया। अब डाटा को कलेक्ट करके आप करोगे क्या, उसे ऑर्गेनाइज करोगे, सीक्वेंस में उसको रखोगे ऑर्गेनाइज करके। कैसे? After the collection of data we have to arrange, उसे अरेंज करोगे, मैनेज करोगे and organise the data in a proper way, उसको प्रॉपर वे में ऑर्गेनाइज करके रखोगे, ठीक है। आया समझ में? Then collecting the data and further organizing it, it in a particular manner makes it easier for us to understand and interpret it. अगर हम डाटा को कलेक्ट कर लेंगे एंड उसको प्रॉपर वे में ऑर्गेनाइज करके रखेंगे, सीक्वेंस में रखेंगे, तो उसको समझना एंड कोई अगर हमसे आगे पूछ रहा है इसका मतलब क्या है तो उसको भी समझाना हमारे लिए बहुत इजी रहेगा। अगर हम डाटा को ऐसे ही कलेक्ट करके यहाँ वहाँ रख देंगे, सीक्वेंस में नहीं रखेंगे, तो बिल्कुल समझ आने वाला नहीं है। बाय चांस हमें पूरा स्कूल का ही चाहिए, सारी क्लासेस का चाहिए, class first, class second, twelfth class तक का चाहिए, लेकिन क्लास फर्स्ट का डाटा कहीं और रखा है, क्लास फिफ्थ का कहीं और, या क्लास फर्स्ट के बाद फिफ्थ का रखा है एंड then फिर उसके बाद एट्थ का रखा है एंड then फिर ट्वेल्थ का एंड then फिर सेकंड पे आ रहे हैं। ऐसे अगर हम करेंगे, बिल्कुल सीक्वेंस में डाटा को नहीं रखेंगे तो बिल्कुल समझ नहीं आने वाला एंड बहुत ही ज़्यादा टाइम जाएगा उसको समझने में। अगर हम सीक्वेंस में रखेंगे, पहले क्लास फर्स्ट का, फिर सेकंड का, फिर थर्ड का, फिर फोर्थ का, फिर फिफ्थ का, फिर सिक्स्थ का एंड सेवन्थ का, तो हमारे लिए भी वो चीज़ समझने में एंड किसी और को अगर कोई पूछ रहे हैं तो किसी और को समझाने में आसानी रहेगी। इसलिए डाटा को ऑर्गेनाइज करके रखना, अरेंज करके रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी रहता है। क्या आया आपको समझ में? तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए एंड इसका भी ले लीजिए। ले लिया आपने, इसका भी ले लीजिए आप। नेक्स्ट क्या है? नेक्स्ट है representative values. अब ये representative values क्या होता है? You might be aware of the term average. ये जो टर्म एवरेज वर्ड है ये आपने बहुत बार सुना होगा, ठीक है। And would have come across statement involving the term average in your day to day life. आपकी डे टू डे लाइफ में ये एवरेज वर्ड बहुत बार सुना होगा। किसी से हम पूछ लेते हैं आपका एवरेज मार्क्स क्या है सारे सब्जेक्ट में, तो ये एवरेज वर्ड हम बहुत बार यूज करते हैं अपनी डे टू डे लाइफ में। तो इस एवरेज वर्ड का मतलब क्या है आगे देखेंगे हम। सबसे पहला एग्जाम्पल हमें दिया है, Isha spends on an average of about five hours daily for her studies. मतलब क्या है इसका, जो ईशा है वो एवरेज कितने घंटे पढ़ती है, फाइव आवर्स डेली अपनी स्टडीज को देती है। इसका मतलब ये नहीं है कि हर दिन वो एग्जैक्टली फाइव आवर्स पढ़ती है, किसी दिन वो फोर आवर्स भी पढ़ती होगी, किसी दिन वो फाइव आवर्स पढ़ती होगी, किसी दिन वो सिक्स आवर्स पढ़ती होगी, किसी दिन वो फोर थर्टी आवर्स पढ़ती होगी, किसी दिन वो फाइव फिफ्टीन आवर्स पढ़ती होगी। तो एग्जैक्टली ज़रूरी नहीं है वो फाइव आवर्स ही पढ़ती होगी, ठीक है। कभी उससे ज़्यादा भी होता होगा, कभी उससे कम भी होता होगा, कभी फाइव आवर्स वो रेगुलर दो तीन दिन आ, मतलब फाइव आवर्स ही एग्जैक्टली वो पढ़ती होगी, लेकिन ज़रूरी नहीं है हर दिन ही वो five hours ditto five hours ही पढ़े। तो एवरेज का मतलब क्या होता है? एवरेज का मतलब होता है कि एग्जैक्ट वैल्यू नहीं निकाली है हमने कि एग्जैक्टली वो फाइव आवर्स ही पढ़ रही है, हमने निकाली है कि मोस्ट प्रोबेबली वो फाइव आवर्स ही पढ़ रही है या उसके आसपास ही पढ़ रही है। ये है हमारे एवरेज का मतलब, ठीक है। नेक्स्ट एग्जाम्पल क्या है? The average temperature at this time of the year is about forty degree Celsius. क्या बोला है? एवरेज जो टेम्परेचर रहता है हर साल का इस टाइम पे वो कितना रहता है?
वो 40 डिग्री सेल्सियस रहता है। क्या आपने टेम्परेचर देखा है क्या हर दिन सेम हो 40 degree 40 degree 40 degree 40 degree? ऐसा तो नहीं होगा, कभी 39 डिग्री होगा, कभी 41 डिग्री, कभी 42 डिग्री, लेकिन उसका अगर हम एवरेज निकालें तो मोस्ट प्रोबेबली वो कहाँ पे आएगा, 40 डिग्री पे आएगा। समझ आया आपको? देन थर्ड क्या है, the average attendance of students in a school during its final examination was 98%. क्या बोला गया, एवरेज स्टूडेंट्स की जो अटेंडेंस लगती है फाइनल एग्जामिनेशन के टाइम पे वो कितनी लगती है, कितने स्टूडेंट्स आते हैं, कितने स्टूडेंट्स प्रेजेंट होते हैं, 98%। इसका मतलब ये नहीं कि डिट्टो 98% ही होते होंगे, एक दिन 97 होते होंगे, एक दिन 95 होते होंगे, 99 भी होते होंगे, बट उसका एवरेज निकाला गया तो क्या आया, 98% आया। मतलब 98% के आसपास फाइनल एग्जामिनेशन के टाइम पे स्टूडेंट्स जो हैं वो प्रेजेंट रहते हैं। ठीक है, आया आपको समझ में? नेक्स्ट क्या बोल रहा है, average lies between the highest and the lowest value of the given data. मतलब जो भी डाटा हमें दिया जाता है, जो एवरेज है वो हाईएस्ट वैल्यू जो रहती है एंड जो लोवेस्ट वैल्यू रहती है उसके बीच का टर्म रहता है। Average lies between the highest and the lowest value of the given data. जैसे कि सिक्स आवर्स हैं एंड फोर आवर्स हैं, तो फाइव आवर्स क्या होगा, उसका एवरेज होगा, उसका बीच का टर्म क्या आ रहा है, फाइव आवर्स आ रहा है। तो एवरेज बस वही है, highest lies between the highest and lowest value of the given data. ठीक है, we say average is a measure of the central tendency of the group of data. मतलब जो डाटा हमें दिया गया रहता है, जो एवरेज है वो क्या रहती है, सेंट्रल टेंडेंसी। सेंट्रल टेंडेंसी का मतलब क्या होता है, वही representative values रहती है। हम किसी भी डाटा को एवरेज के थ्रू ही रिप्रेजेंट करते हैं, हम अलग-अलग नहीं लिखते। अगर हमसे कोई पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन मांग रहा है तो हम एवरेज उसका बता देंगे। जैसे कि यहाँ पे एवरेज फाइव आवर्स बताया, यहाँ पे एवरेज फोर्टी डिग्री बताया, यहाँ पे एवरेज नाइन्टी एट परसेंट बताया। ये नहीं बताया कि एक दिन वो चार घंटे पढ़ रहे हैं, एक दिन पाँच घंटे, एक दिन छः घंटे, एक साढ़े चार घंटे, ऐसे नहीं बताया, सीधे एवरेज बता दिया। यहाँ पर भी एवरेज एंड यहाँ पर भी एवरेज बता दिया है। तो एवरेज रहता क्या है, एवरेज सेंट्रल टेंडेंसी रहती है या एवरेज ही हमारी representative values रहती है। आया आपको समझ में? आया है तो कर लीजिए आप नोट डाउन।
कर लिया आपने नोट डाउन? तो यहाँ पे हमारी वीडियो कंप्लीट होती है। अगर आपको अच्छा लगा हो तो करना क्या है, लाइक करना है, कमेंट करना है एंड शेयर कर देना है अपने दोस्तों के साथ। एंड साथ ही में जाना है यूट्यूब चैनल पर एंड कर देना है Magnet Brains को सब्सक्राइब। ये रही हमारी एप्लीकेशन, ये रही हमारी वेबसाइट, ये रहे हमारे टॉप कोर्सेज जो आपको प्रोवाइड कराते हैं free of cost quality education. E books and E notes की जो लिंक है आपको बिल्कुल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। आप साथ ही में जा सकते हैं अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म में, जैसे कि YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, Telegram. आप इन पे भी जाके विजिट कर सकते हैं एंड फॉलो कर सकते हैं Magnet Brains को। ऐसी और भी वीडियोस देखने के लिए आपको करना क्या है, Magnet Brains को कर देना है सब्सक्राइब एंड इस वीडियो को क्या करना है, लाइक करना है, कमेंट करना है एंड शेयर करना है। Thank you so much.